आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट, तो क्वेश्चन है ट्रांजिस्टर प्रवर्धक का प्रचालन बिंदु होना चाहिए। ऑप्शन है इसके सक्रिय क्षेत्र में, इसके संतृप्ति क्षेत्र में, इसके अंतक क्षेत्र में और अंतक और सक्रिय क्षेत्र के बीच में। तो देखिए, यदि हम एक ट्रांजिस्टर के लिए इसके निर्गत वोल्टा और निवेशी वोल्टा के मध्य वक्र बनाएं तो यहाँ पर निवेशी वोल्टा और यहाँ निर्गत वोल्टा, तो हमें वक्र कुछ इस प्रकार प्राप्त होता है कि वोल्टा के एक निश्चित मान के लिए आउटपुट वोल्टा अधिकतम होती है, उसके बाद इनपुट वोल्टा बढ़ाने पर आउटपुट वोल्टा घटती है और उसके बाद यह संतृप्त हो जाती है। तो इसको बोलते हैं अंतक क्षेत्र। अंतक क्षेत्र यानी ऐसा क्षेत्र जहां आउटपुट वोल्टा अधिक है परंतु आउटपुट धारा शून्य है। फिर आता है सक्रिय क्षेत्र। सक्रिय क्षेत्र जहां आईसी में परिवर्तन होता है, तो आईसी में क्या होगा यहाँ पर परिवर्तन। और फिर आता है संतृप्त क्षेत्र। संतृप्त क्षेत्र, संतृप्त क्षेत्र में आईसी मैक्सिमम होती है, अधिकतम होती है। तो यहाँ पर जब हमें ट्रांजिस्टर को एक स्विच की भांति उपयोग में लेना होता है तो हम अंतक क्षेत्र और संतृप्त क्षेत्र का उपयोग करते हैं। परंतु जब हमें एक ट्रांजिस्टर को प्रवर्धक की भांति उपयोग में लेना होता है तो प्रवर्धक की भांति उपयोग में लेने के लिए हम सक्रिय क्षेत्र में उसका संचालन करते हैं, सक्रिय क्षेत्र में संचालन करते हैं, क्योंकि सक्रिय क्षेत्र में ही धारा का मान परिवर्तित होगा। तो इनपुट वोल्टा का मान परिवर्तित करने पर हम चाहते हैं कि आउटपुट धारा यानी निर्गत धारा और निर्गत वोल्टा परिवर्तित हो, तो ऐसा तभी होगा जब सक्रिय क्षेत्र होगा। तो इसलिए ट्रांजिस्टर को प्रवर्धक के रूप में उपयोग लेने के लिए हम सक्रिय क्षेत्र का उपयोग करते हैं, यानी हमारा ऑप्शन ए सही है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।